मेरा तो पहले से ही बीमा हो रखा है, और बीमा कहाँ से करा लूं? मित्रों, ये objection अक्सर एक LIC agent के सामने आ जाता है। मित्रों, लेकिन ऐसा भी नासमझी के कारण ही कर, कहते हैं, क्योंकि वे नहीं जानते कि समय के साथ जैसे जैसे हमारी इनकम बढ़ती जाती है और हमारे जीवन का मूल्य भी बढ़ता जाता है, और ऐसे में हमें अपने जीवन का उचित बीमा दोबारा से करवा लेना चाहिए और अपने इंश्योरेंस कवर को बढ़ा लेना चाहिए, क्योंकि बीमे का प्रीमियम एक निश्चित अवधि के लिए बार बार देना होता है, इसलिए ग्राहक कमिटमेंट करने से डरता है, पता नहीं चला पाऊंगा या नहीं, अब और बोझ लूं या नहीं। खासकर मध्यम वर्ग के लोगों के लिए ये सब भय स्वाभाविक है, लेकिन इस तरह के केस में पहले तो मैं उन्हें समझाने का प्रयास करता हूं कि सर अब परिस्थितियां बदल गई हैं, अब खर्चे भी बढ़ते जा रहे हैं और खर्चे बढ़ते हैं तो मेरी समझ में भविष्य के लिए बचत भी बढ़ानी चाहिए, क्योंकि भविष्य के खर्चों से निपटने के लिए बचत बहुत जरूरी है। मैं उन्हें समझाता हूं कि सर पहले हमारी सोच होती थी कि जितनी आमदनी है उसमें से पहले खर्च निकाल लो, फिर बचे हुए पैसे को जमा कर दो, लेकिन सर अब ये सोच बदल गई है। आज के समय के अनुसार बचत को पहले ही तय कर लेना चाहिए और खर्चे को उसी अनुपात में करने की सलाह दी जाती है। मित्रों, इस सोच का एक कारण यह भी है कि हम बच्चों के भविष्य निर्माण के लिए बचत करते हैं, बात चाहे पढ़ाई की हो या बेटी की शादी की हो। मेरा मानना है कि अगर हम ऐसे पवित्र कामों के लिए अपने खर्चे के बाद जो पैसे बचाते हैं वो तो शायद जूठन के समान ही है। बेटी की शादी तो एक पवित्र यज्ञ होता है, इसके लिए जूठन जैसे पैसे क्यों निकालें? इसलिए पहले शादी के लिए यानी यज्ञ के लिए पैसे निकालें, उसके बाद जितने पैसे बचें उसमें से अपना गुजारा करें। मैं ग्राहकों से हमेशा कहता हूं कि सर इसकी वास्तविक जानकारी तो आपको सिर्फ हो सकती है कि आपकी आमदनी क्या है और आपके खर्चे क्या हैं, इसलिए ह्यूमन लाइफ वैल्यू की गणना करके ही आप स्वयं को सुरक्षित करें, यानी उचित बीमा कराएं। कभी भी सुनने में आता है कि अमुक आदमी बहुत बड़ा पुलिस अफसर था या कोई बड़ा विशिष्ट व्यक्ति था और उसकी दुर्घटना में मृत्यु हो गई, लेकिन बीमा केवल एक लाख या पचास हजार का था। उस समय हमें स्वयं ही शर्मिंदगी का एहसास होता है। एक बात और सर, हम आपसे लंबी अवधि के लिए बीमे के लिए बात करें ये जरूरी नहीं है। अब समय बदल गया है, समय के साथ साथ परिस्थितियां भी बदल गई हैं। अब कई नई पॉलिसियां आ गई हैं जिनमें आपने केवल दस वर्ष के लिए ही प्रीमियम देना होता है, या फिर आप सिंगल प्रीमियम यानी एफडी की तरह केवल एक बार ही प्रीमियम देकर पॉलिसी ले सकते हैं। और साथ ही इंश्योरेंस का लाभ भी ले सकते हैं। तो, तो मित्रों, इसी तरह से आप भी अपने मित्रों को समझा सकते हैं, उन्हें इंश्योरेंस के प्रति जागरूक कर सकते हैं और उनकी फैमिली को फाइनेंशियल सिक्योरिटी दे सकते हैं। तो मित्रों, आज की इस वीडियो में इतना ही। कल फिर मिलेंगे इसी समय एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।